तो सर आपका जो सब्जेक्ट है ये बताना मुझे अब पता है क्या, मुझे इस सब्जेक्ट के अंदर ना आपको सारी क्लासेस मिल जाए, सब कुछ लाइव मिल जाए, तब भी मैंने बच्चों के देखे हैं कि एग्जाम के टाइम पे दिक्कत हो जाती है। तो जहां तक मुझे समझ में आता है कि इसमें लाइव क्लासेस या फिर आपकी आ, सारे चैप्टर खत्म कर लेना, ये काम इसके अंदर marks नहीं आते। बच्चों को एक गाइडेंस की जरूरत है कि भैया ये ये चीज ऐसे पिक करके खत्म कर दे चलो एग्जाम के टाइम पे, नहीं तो स्टूडेंट फंस जाता है। तो अभी मैं वो ट्रिक बताऊंगा जिसको करने के बाद आपके काफी हद तक चैप्टर्स कवर होंगे। उसी के फॉर्मेट में लेके चलना है, ठीक है ना, उसी के फॉर्मेट में लेके चलना है। तो कॉर्पोरेट अकाउंट में मैं वो चैप्टर बता बताना चाहता हूं जो श्योर श्योर आता ही है एग्जाम में और जिसमें कम समय भी लगता है। तो सर सबसे पहले आपको कौन कौन से चैप्टर उठाने हैं, मैं ऐसे अलग अलग बताता जाऊंगा कि भैया इतने नंबर आ जाएंगे इस चैप्टर को कर लो। लेकिन इसका मतलब बहुत सारे बच्चे ना गलत ले लेते हैं, गलत लेते हैं, बस यही करेंगे अब नहीं करेंगे कुछ भी। तो मैंने कहा कि टाइम टू टाइम, आज मैंने ये बताया, परसों शायद मैं देखूंगा कि बच्चों ने ये कर लिया है तो इससे मुझे थोड़ा सा और एड ऑन करना चाहिए, एक्स्ट्रा बताना चाहिए। तो सबसे पहले आप चैप्टर करना है that is share capital, जो हो चुका है, और इसके अंदर आपको अच्छा खासा ध्यान रखना है कैश बुक वाले क्वेश्चंस का और बैलेंस शीट वाले क्वेश्चंस का पहले नंबर पे। सर दूसरे नंबर पे चैप्टर कर लीजिए आप रिडम्पशन, रिडम्पशन कह रहा हूं सॉरी, बोनस। और बोनस के अंदर भी ध्यान रखिएगा सर बैलेंस शीट को बड़ा अच्छे से, क्योंकि अब तो बैलेंस शीट पता ही चल गया क्या क्या होता है। तीसरे नंबर पे आप करिए बीबी। सर बीबी क्या है? Buy back. और इसके अंदर भी आपको बैलेंस शीट के ऊपर फोकस्ड करना है, और वैसे तो जर्नल एंट्री भी है बैलेंस शीट। चौथे नंबर पे आप फोकस करिए redemption of preference share capital. इसको तो पहले आप खत्म करिए, अगर रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर रह भी जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन तीन चैप्टर खत्म करिए जो क्वेश्चन का रिदम बोलता है और क्वेश्चन करने का एक तरीका बोलता है, और क्वेश्चन इस तरीके से चलेंगे तो जल्दी हो जाएगा। अगले पार्ट पे चलें तो अगला कौन सा सेक्शन लेना चाहिए, ये कर लेंगे तो मेरा मानना है कि आपके कहीं ना कहीं आपके दस से पंद्रह नंबर सिक्योर हो सकते हैं, होंगे नहीं, हो सकते हैं। तो सर इसे पहले क्यों करें, पहले फिक्स वाला, लेकिन अगर ये नहीं करेंगे तो आने वाले जो आगे के चैप्टर्स हैं वो होंगे ही नहीं, वो होंगे ही नहीं। इसके बाद जो आपको चैप्टर पिक करना चाहिए नंबर दो पे सर रिकंस्ट्रक्शन।
सर रिकंस्ट्रक्शन ऐसा चैप्टर है ना कि आप ईमानदारी से एक दिन लेके बैठे और एक पहली क्लास देखने के बाद ही आपको कॉन्फिडेंस आ जाता है कि ये तो हो जाएगा। बहुत सिंपल सा चैप्टर है ये, इसलिए मैंने दूसरे ये इसको खत्म करने के बाद पांचवें नंबर पे इसको खत्म करिए। और इसमें से इसको खत्म करते ही सबसे बड़ा एडवांटेज चैप्टर एक और नंबर अठारह, चैप्टर एक और नंबर अठारह। यहां पे इतने चैप्टर करने के बाद भी मैं गारंटी नहीं लूंगा, लेकिन इसको एक चैप्टर के बाद मैं गारंटेड बोल सकता हूं अठारह नंबर आएंगे आपके, सिर्फ रिकंस्ट्रक्शन। मैं अब देखो आपको अभी चाहिए गाइडेंस, पढ़ना पढ़ाना तो वीडियो सारी बन गई है, लेकिन गाइडेंस चाहिए और उस हिसाब से ग्रैप करना है आपको, ठीक है ना। तो इसको छोड़ना नहीं है। इसके अंदर भी आपका बैलेंस शीट है मेजरली और रिकंस्ट्रक्शन, यानी जो पूरे वीडियोस में कराए हुए हैं वो कर लेंगे, बड़े आराम से पेपर क्लियर हो जाता है आपके, ठीक है ना। ये भी ऑलरेडी है तो मैं देखो लाइव में करा दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप प्री रिकॉर्डेड कर लें तो मेरे लिए थोड़ा सा ये आसान हो जाएगा। मैं रिवीजन करा दूंगा ना तो वो आपके लिए हेल्पफुल होगा एक, क्या आपने पहले अपनी मर्जी से कर लिया और मैं एक रिवीजन मार दूं वन शॉट तो ठीक रहेगा। प्रीवियस देख लेना बिल्कुल। अब देखो दो बता दिए मैंने आपको, तो मान के चलो अगर ये अच्छे अगर आ गया तो दस और आठ अठारह अट्ठाईस नंबर हो गए। आपको पास होने के लिए नब्बे में से एग्जामिनर कहता है ज्यादा नहीं लेंगे हम, सिर्फ और सिर्फ मुझे चाहिए छत्तीस नंबर पास होने के लिए, पास होने के लिए। तो अठारह और दस अट्ठाईस, देखा जाए तो दस नंबर भी और चाहिए मुझे पास होने के लिए। तो एक होता है स्मार्ट, तो अभी आपको थोड़ा सा स्मार्ट प्रैक्टिस करना है। अभी पहले आप अपने आप को सिक्योर करोगे, फिर आगे और रनअप लगाएंगे, ठीक है ना। अब पता चला कि भैया हमने सिक्योर किया ही नहीं, इधर उधर उलझे हैं और फिर दिक्कत है। फिर अगला जो यूनिट करना है आपको चैप्टर सिक्स पे, that is valuation, valuation of share and valuation of goodwill and value added, value added in financial statement, value added in financial statement. ये इसको करने के बाद आपके यहां पे करीब बीस नंबर तो मान लो सिक्योर है, क्योंकि जो मार्किंग स्कीम होता है कई बार उसमें से इधर उधर थ्योरी व्योरी भी हो जाता है, तो बीस नंबर इसमें सिक्योर हो जाता है। और ये मैं बात करूं ना, अगर आप ईमानदारी से चार दिन बैठ जाओ इसको लेके, तीनों चैप्टर खत्म। हाँ, इस चैप्टर को मैं दोबारा कराऊंगा कि पिछली बार मैंने कराया है लेकिन बच्चे कह रहे थे सर मजा नहीं आ रहा है इसमें, तो इसे दोबारा कराऊंगा, लेकिन हाँ वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स और गुडविल तो अच्छे से कराया है।
कौन सा वैल्यू एडिट आपको उसी में मिलेगा, वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स या गुडविल के अंदर ही अलग से मिल जाएगा। हाँ, तो वही मिल जाएगा, value added and financial statement. और ये सीबीसीएस वाले बच्चे तो इस चैप्टर से दूर रहे, उनको तो ये देखना नहीं है, उनका सिलेबस का ही पार्ट नहीं है। जो सीबीसीएस वाले पुराने जो ईआर वाले बच्चे हैं उनको नहीं देखना ये, उनके लिए तो ये दो हो गया। तो जो सीबीसीएस वालों को नहीं देखना वो बता दिया। सर ईआर वालों को इंटरनल असाइनमेंट देना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं देना ईआर वालों के लिए, सिर्फ ये एनईपी वालों बच्चों के लिए है, आपको नहीं देना पड़ेगा। अब देखो जो एनईपी वाले बच्चे हैं और जो ईआर वाले बच्चे ने सीबीसीएस वाला, उनका भी बोल दो, उनका पिछहत्तर का पेपर आएगा, तो पिछहत्तर में से उनको चाहिए सर सत्ताईस नंबर पास होने के लिए, तो वो तो ये दो चैप्टर करके ही पास हो गए, दो ही यूनिट करके। और जो बच्चे हैं कौन से एनईपी, तो देखो बीस और अठारह अड़तीस और अड़तीस और दस अड़तालीस। आप एक बात सोचो, अगर आपके पचास नंबर भी आते हैं पेपर में तो वो बुरे नंबर नहीं है आपके, इस बात का ध्यान रखना। bcom के अंदर ये इलेवन ट्वेल्थ नहीं है कि नाइंटी नंबर ही आएंगे आपके, इसके अंदर तो अभी सेमेस्टर वन वालों का रिजल्ट नहीं आया, तो देखना किस तरीके से रिजल्ट बनता है। अब हम आगे की बात करें सर, इसके साथ क्या एड ऑन करना है क्या नहीं करना है, तो मैं अभी नहीं बताऊंगा। क्यों नहीं बताऊंगा? पहले इनको आप करिए, फिर आने वाले दो से तीन या चार दिन बाद फिर मैं बताऊंगा इसमें ये चैप्टर ऐड कर लो पढ़ने के लिए, क्योंकि ये तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। फिर आने वाले टाइम में बोलूंगा कि भैया इसको ऐड कर लो, जैसे कैश फ्लो ऐड कर सकते हो, बता दिया मैंने, रेशियो ऐड कर सकते हो। तो आप ना एक सबसे बड़ा मेन प्रॉब्लम देखा है कि कॉर्पोरेट अकाउंट को हम पूरा सोच लेते हैं और इतना सारा है, और मैंने बताया भी इतना सारा ही है, तो अब हमें उसमें से जो ज्यादा ज्यादा नंबर का चुन चुन के निकालना है और चुन चुन के करना है। भाई मैं इतना कहता हूं कि जो बच्चा अभी भी पढ़ना स्टार्ट करेगा, अभी भी जो पढ़ना स्टार्ट करेगा तो डैम श्योर वो पास हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि उसके अंदर कितना डेडिकेशन है करने का। अगर डेडिकेशन है तो अच्छे नंबर भी ला सकता है, पास हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जैसे मैंने देखा है यूट्यूब पे, मैं देखता हूँ बहुत बच्चों के कमेंट आते हैं और बहुत बच्चे बहुत सारी चीजें पूछते हैं। तो क्या पूछते हैं सर, वो वो पुरानी वीडियो में उलझे रहते हैं। किसमें? पुरानी वीडियो के अंदर उलझे हुए हैं। सर पुरानी वीडियो कौन सी? मैंने हर बार बताया है कि भैया शेयर कैपिटल की पहली क्लास देखोगे तो वहां पे छह क्लास मिलेगी और शेयर कैपिटल की सारी पहली ही क्लास मिलेगी।
अब देखो इस बार भी मैंने यूट्यूब पे शेयर कैपिटल की पहली क्लास डाली है, और पिछली बार भी मैंने यूट्यूब पे शेयर कैपिटल की पहली क्लास डाली है, और उससे पिछली बार भी यू आपका शेयर कैपिटल का पहला क्लास डाला है। अब थोड़ा सा जो बच्चे बिल्कुल स्टार्टिंग से जुड़ के कर लेते हैं तो उनको तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जो बीच में आते हैं ना उनको बड़ी दिक्कत हो जाती है, उनको सिस्टमेटिक चीजें मिलती नहीं है। पहली क्लास देख ली पिछले साल की, दूसरी क्लास देख ली इस साल की, फिर कंफ्यूज हो जाएंगे वो, तो रिदम तो खराब हो गया ना आपका उसमें। तो जो बच्चे अभी नहीं पढ़ रहे हैं अपने फ्रेंडों को भी बता सकते हैं भाई पढ़ ले, नहीं तो कॉर्पोरेट अकाउंट जो है वो बड़ी दिक्कत क्रिएट करेगा। आपका तीसरा सेमेस्टर है, फिर चौथा सेमेस्टर है, फिर पांचवा है, फिर छठा है, और कॉर्पोरेट अकाउंट जैसे एक मैं बात करूं एक लत लग जाएगी आपको कि ये पीछा ही नहीं छोड़ेगी आपसे, और आप भी नहीं छोड़ पाओगे इसको, ऐसी हालत हो जाएगी। तो एक तरीके से मान के चलो ये है ना, ये एक टेंशन मैं बोलता हूं हर बच्चों को, जिसको लग गया तो मान लो ये साथी हो जाएगा आपका, और एक साल एक्स्ट्रा लगा देगा आपके bcom में, इतना साथ निभाएगा जरूर आपके ये। तो इसलिए मैं कह रहा हूं अभी से भाई लेके चलो। कोई और सब्जेक्ट अगर रह जाता है, कंपनी लॉ, मैं कहता हूं कंपनी लॉ दस दिन पढ़ लेना, क्लासेस मैंने बनाया हुआ है, दस दिन कोर्स लेके पढ़ लेना, गारंटीड आप सात आठ नंबर मतलब सत्तर से अस्सी परसेंट नंबर स्कोर कर लोगे, इसमें कुछ नहीं है ज्यादा। लेकिन इसके लिए मैं हमेशा कहता हूं, हमेशा कहता हूं ये भैया थोड़ा सा संभल के पढ़ना है इसके लिए। तो इस अब मैं सोच रहा हूं कि क्लास को थोड़ा सा मैं हर क्लास के अंदर आपको एक स्ट्रेटेजी भी बताऊं, तो मेक श्योर करना कि ये चैप्टर फटाफट करो, और मेक श्योर करना कि भैया रिकंस्ट्रक्शन खुद करने की कोशिश करो। मैं भी करा दूंगा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वीडियोस अवेलेबल हैं, पूरा सिस्टमेटिक गिवन है, आप खुद करेंगे तो आप कर सकते हैं उसको। वैसे बस लाइव, बस वहां पे डाउट का ही सेक्शन होगा ना जो नहीं पूछ पाएंगे लाइफ में, बाकी तो हो ही जाएगा। हाँ, रेगुलर क्लास कोशिश करेंगे लेंगे। एक एफ ओ आई जो है एक गले का फंदा बना हुआ है, एक फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट सब्जेक्ट है, उसके कुछ चैप्टर रहते हैं तीन, उसको खत्म करने के बाद मैं कौन कौन से चैप्टर कराऊंगा लाइव में जो मैं अपना ओपिनियन बताऊं, जो मुझे बहुत अच्छे से कराना है। एक इसॉप कराना है, एक अंडरराइटर कराना है लाइव में अच्छे से, एक फिर से मैं अमलगमेशन कराऊंगा अच्छे से, थोड़ा सा बड़ा है, और एक value added of financial statement कराना है मुझे अच्छे से, और और कौन सा कराना है सर, एक लास्ट वाला थ्योरी वाले को मैं थोड़ा ठीक से कराना चाह रहा हूँ, हो जाएगा। बाकी के चैप्टर्स जो बीच के रह गए वैसे तो ऑलमोस्ट हो ही गए सारे चैप्टर। कैश रेशो एक मैं कराना चाहूंगा आपको अलग से फिर से।
देखो स्टूडेंट पूछ रहा है कि सर पहले हम रिकंस्ट्रक्शन और कैश फ्लो कर ले क्या, क्योंकि शेयर कैपिटल ज्यादा टाइम लेगा। भैया जब आपको शेयर कैपिटल की जर्नल एंट्री ही नहीं पता होगी तो आप कहां से कर पाओगे रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन की पहली एंट्री मैं बता देता हूं क्या होता है। होता है आपका, मान लेते हैं equity share capital account debit to new equity share capital to share forfeiture, इस तरीके से एंट्री आता है। अब बच्चा शेयर कैपिटल आता नहीं और शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट कहां से सीखेगा, यानी बेस तो यहीं से निकलेगा, यानी आपको निकलना तो इसी इससे बच नहीं सकते, इससे तो निकलना ही पड़ेगा आपको। अगर ये कर लिया आपने कुछ चैप्टर तो आपको एक ग्रिप मिल गया, फिर आप कोई भी चैप्टर उठा के कर सकते हो इजीली, ठीक है। मैं कहता हूं फाइन किस, देखो अगर आपने ये चैप्टर कर लिया ना, फिर इसके साथ आप दो चैप्टर चला लो, तीन चैप्टर चला लो, फर्क नहीं पड़ता। बच्चे कह रहे हैं सर इसके साथ चला ले तो कोई फर्क होगा, उसके साथ चला ले। मैंने कहा कि अगर आपने ये चार चैप्टर नहीं किया ना, इसके साथ कुछ भी नहीं चला सकते सिवाय फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो स्टेटमेंट, और कुछ नहीं चल सकता, और रेशो के, बाकी सब इसी के साथ कहीं ना कहीं कनेक्टेड मिलेंगे आपको। सर इस टारगेट में कितने डेज लगेंगे वो बता दो। डेज तो देखो आपके ऊपर है, मैं अगर मानू ना तो इसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको लेना चाहिए पांच से छह दिन लेना चाहिए, क्योंकि अभी आप ना थोड़ा सा एक सब्जेक्ट को स्किप कर दो, अभी कोई नहीं पढ़ते हैं, अभी चार पांच घंटे हम इसको पढ़ लेते हैं, तो छह से सात दिन, छह दिन में आराम से हो जाना है ये, ठीक है। इसके अंदर आपको लेना, देखो ये मजे की बात है, मैक्सिमम तीन दिन। यही यही स्ट्रेटेजी नहीं पता होती बच्चों को, वो यहां तक पहुंच ही नहीं पाता तीन दिन में जो जल्दी खत्म करे, वो यहीं उलझ उलझ के रह जाता है। और इसके अंदर भी कितने लगेंगे, मैक्सिमम लेके चलो थ्री टू फाइव डेज मान के चलो बस, तो ये ऐसे खत्म हो जाएगा। तो मान लो छह तीन नौ और तीन बारह, बारह तेरह दिन में ये पूरा खत्म हो जाता है, जिससे आप एक साइड सिक्योर्ड हो जाते हो कि आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर आप फिर इसके अंदर क्या करोगे, आप एड ऑन करोगे, जैसे पचास नंबर स्कोर हो गया, फिर आप साठ पे जाओगे, फिर सत्तर पे जाओगे, फिर अस्सी पे जाओगे, तो वो लेवल अलग होगा। लेकिन अभी तो ज्यादातर बच्चे क्या कर रहे हैं, वो फंस रहे हैं पास होने में कि भैया क्या करें जो कि पास हो जाए, तो मैं वो चीजें बता रहा हूँ। सर शेयर कैपिटल में बहुत टाइम यूटिलाइज हो रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा, पीछे का फिर माइंड से स्लिप हो रहा है, तो देखो करना पड़ेगा। और बाकी शेयर कैपिटल में मैंने वीडियोस कम किए हैं, स्टार मार्क लगा के वीडियो को कम किया है, उसके अकॉर्डिंग करो, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको।
<laughs> देखो यही चीज है, एक स्टूडेंट पूछ रहा है सर बस यही कर ले इनफ है पास होने के लिए, बाकी सब छोड़ ही देंगे फिर क्या फायदा। फिर ऐसा नहीं है, आपको करना सारा पड़ेगा। पहले ये स्ट्रेटेजी है, ऐसे चलना है। मैं बाद में बताऊंगा कौन से चैप्टर छोड़ना है, अभी तो सारा करके चलो। हाँ, bcom ऑनर्स हो, प्रोग्राम हो, सीबीसीएस हो, कोई भी हो, सेम ही है, कुछ भी अलग नहीं है। कॉस्ट अकाउंटिंग तो आपके सेमेस्टर चार में होगा, सीबीसीएस वालों का सेमेस्टर चार में था वो, तो कॉस्ट अकाउंटिंग का तो अलग से आज वाली क्लास में डिस्कस कर लेंगे। उनका तो सिलेबस ज्यादा नहीं है, उनका तो खत्म ही है, बस एक चैप्टर रहता है उनका, बाकी सारा हो गया है। बस मुझे उसमें ओवरहेड कराना है और एक सर्विस कॉस्ट कराना है लगभग। होल्डिंग कंपनी पंद्रह नंबर का आएगा सीबीसीएस में, इसमें चॉइस में भी होल्डिंग कंपनी रहेगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट सर बिल्कुल कराएंगे, इसके एडजस्टमेंट्स कराएंगे, फॉर्मेट्स तो पहले कराए हुए हैं, बल्कि इसके एडजस्टमेंट कराएंगे बिल्कुल। कैश फ्लो, फाइनल अकाउंट और रेशो, इसमें चॉइस आ जाती है। इसलिए मैं अभी कैश फ्लो पे इतना फोकस नहीं कर रहा क्योंकि मैं फाइनल अकाउंट करवा रहा हूं अभी। जैसे जो बच्चे अभी नहीं पढ़ रहे तो जो कोर्स लेना चाहते हैं वो हमारा एप्लीकेशन पे कोर्स भी है और आपको मिनिमम चार सौ पचास रुपए का एक कोर्स मिलेगा, जो पूरा का पूरा स्टार मार्क वगैरह लगा के सब कुछ करके एक कोर्स साढ़े चार सौ का है। कुछ एक्टिविटी करने के बाद ये थोड़ा चार सौ से और डिस्काउंटिंग हो सकता है। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, यूट्यूब पे डालूंगा और उसके हिसाब से आप देख के ले सकते हो। तो जितने बच्चे भी हैं वो उसके हिसाब से ये ले सकते हैं। मच not, कुछ तो मानना है कि बहुत ज्यादा प्राइस है और कुछ का मानना है सर ये तो बड़ा कम प्राइस है। तो वही चीजें हैं, मैं ये नहीं कह सकता कि ज्यादा है या फिर कम है, वो तो आपके ऊपर टोटल डिपेंड करता है। तो जिनको ज्वाइन करना है लाइव भी है और उसमें इसी तरीके से सारी चीजें होती रहेगी।